नमस्कास तो स्वागत अगन चल पर इस वकी बड़ी ख़वर के साथ एक बाद फिर जाव के सामने मोद जहां पर गुजरात और हिमाचल प्रदेश की पलपल की सारी बड़ी अपड़ी अपडेट आप पहुचाएंगे लिएकि उससे पहले अगर आप भी मानते हैं कि गुज को संबोधित कि यहां पर धिस राल जनसभा को संबोधित करते हुए लुत रहता है अचीपरमपरा है इसको मत बदलना इससे नेताओं का दिमाद धिका ने पर रहता है। इसके बाद पुरेंगा गंधी ने अपनी दादी को याद करते हुए कहा कि मेरी दादी इंदरा गंधी का हिमानचल प्रदेश से आध्यात्मी ग्रिष्ता था जो आज की राजनिती में कम ही दिखाए देता है। मैं हिमाचल प्रदेश के किसी गाउं में भी जाती हूँ तो वहां के लोग कहते हैं कि हमने आपकी दादी को देखा था आज 40 साल के बाद भी उनके प्रती लोगों में आदर और सम्मान देखने को मिलता है उनके जाने के बाद भी देश की राजनिती काफी बदल गई है आप बाद ये थी कि उस दोरान बर्मवारी हुई थी इसके बाद भारी संक्या में लोगों की मौजूद की देखने को मिली जो उनके प्रती प्रेम को दिखाता है वहीं आपको बता दे कि प्रतिग्या रैली के दोरान प्रेंका गांधी ने प्रधान मती नेरेद्र मोधी और भ प्रतैशी शुनीता ठाकुन ने अपना नामांकन वापस लेने के बाद बीजेपी में सामिल होने की गोशना कर दी है आप समझ सकते हैं कि बीजेपी और आमाधी पार्टी के बीच में कितने अच्छे संबन्द है दोस्तों की एक नेता पहले नोमिनेशन भरता है और एन व पर जल्द कारवाई करने जा रही है 6 साल के लिए सब को निसकासित किया जाएगा आपको उतादे कि इन सभी नेताओं को मनाने के लिए भाजपा के बड़े बड़े वरिश्ट नेताओं को लाइन में लगाए गया था दोस्तों लेकिन एक भी नहीं माना और 21 भागी नेता के 54 दिन राहूल गांदी ने तिलंगाना के साध नगर में पदियात्रा की है 1200 किलोमिटर की दूरी तै कर ली गई है दोस्तों आपको दादे कि राहूल गांदी ने इस दोरान प्रेस कॉनफेंस को संबोधित किया उन्हें कहा कि विभीन संस्थानों पर हमले हो रहे हैं दे जिसको लेकर जबर दस उस्तावी देखने को मिल रहा है आपको दादे कि राहूल गांदी की प्रेस कॉनफेंस से पहले दो मिनिट का मौन व्रत भी रखा गया था गुजरात के मौरबी ब्रिज हास्ते के मामले को लेकर रयसे में राहूल गांदी ने कहा कि देश में दो व हमासान देखने को मिल रहा है कॉंग्रेस पार्टी अपने वार रूम से प्रतियाशों के पक्षने माहूल बनाने में जुट गई है इस बात का आकलन किया जा रहा है कि विजहान सबास सीट पर उमिदारों के सामने सबसे बड़ी कठनाई लोगों तक पहुँचने की है कोक पहुचने की पूरी कोसिस की जा रही है दोस्तो और ऐसे में गुजरात के चुनाव को लेकर राहूल गांदी ने बड़ा बयान दिया है दोस्तो उन्होंने कहा कि गुजरात में तो कॉंग्रेस पार्टी की सरकार पूरी बहुमस से बन रही है और इसके बाद उनसे सवाल पूचा गया कि आम आदी पार्टी के बारे में आपकी क्या कुछ राय है तो उन्होंने इसका भी जबाब दिया है आपको अतादे की राहूल गांदी ने बयान देते वे कहा कि मैं मोर्भी में हुए पुल हास्से के मामले पर उन्होंने कहा कि मैं कोई राजनिती नहीं करन कोई बयान नहीं देना चाहता हूं जिसके बाद राहूल गांदी और प्रधानमत्री मोधी दोनों की तस्वीरे शेयर की जा रही है दोस्तों आपको अतादे कि राहूल गांदी ने जो ये बयान दिया है कुछ ऐसा ही एक मामला बंगाल में देखने को मिला था जब प्रध आमादी पार्टी के बारे में जो बाते कही जा रही है गुजरात के अंदर आमादी पार्टी हवा में है जमीन पर उनका कुछ नहीं है वो विग्यापन पर पैसा खर्च कर रहे है ऐसे में उनका हवा बनाये जा रहा है गुजरात के अंदर कॉंग्रेस पार्टी मजबूत झाल झाल